अस्सलाम वालेकुम। रिएक्शंस ऑफ organomagnesium compound को डिस्कस कर रहे थे। आज हमने जो चीज़ के साथ रिएक्शन करना है वो है रिएक्शन विद नाइट्राइल्स। हेडिंग दे दें reactions with nitrile, reaction with nitriles. Nitriles याद रखिए, नाइट्राइल्स कौन से कंपाउंड होते हैं? नाइट्राइल्स ये वाला कंपाउंड होता है जिसके अंदर ये वाला ग्रुप हो, R C triple bond N. इस तरह कंपाउंड को हम नाइट्राइल्स का, नाइट्राइल कंपाउंड का नाम दे रहे होते हैं। या सही। इसके बाद हमने यहाँ पे जो चीज़ रिएक्शन देखने से पहले ना चंद एक चीज़ इस कंपाउंड के मुतालिक आपने याद रखनी है, वो ये है कि अगर मैं bond C triple bond N की बात करूँ तो यहाँ पे इलेक्ट्रोनेगेटिविटी नाइट्रोजन एटम की ज़्यादा होती है, जिसकी वजह से इसके ऊपर पार्शल नेगेटिव चार्ज आता है, कार्बन के ऊपर पार्शल पॉजिटिव चार्ज होता है। बस ये बात आपने अच्छी तरीके से ध्यान में रखनी है, बाकी हम रिएक्शन करवा लेंगे। एक जनरल रिएक्शन लिखेंगे, फिर उसकी एग्जांपल लिखेंगे, इस बात को ख़त्म कर देंगे। बस जनरल रिएक्शन और एग्जांपल। तो सबसे पहले देखते हैं ये किस तरह रिएक्शन होता है। मेरे पास जो कंपाउंड हमने यहाँ पे लिया है वो R M G M G X compound है, यानी Grignard's reagent है R M G X compound. इसका रिएक्शन मैंने इसके साथ करवा दिया R C triple bond N के साथ, यानी अल्काइल नाइट्राइल के साथ इसका रिएक्शन करवा दिया। जैसे ही रिएक्शन होता है, याद रखिएगा इसके ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होता है, यहाँ पे आर के ऊपर पार्शियल, इसके ऊपर पार्शियल नेगेटिव, मैग्नीशियम के पार्शियल पॉजिटिव, यहाँ पे partial positive partial negative charge होता है। हमेशा पॉजिटिव ने नेगेटिव की तरफ जाके जुड़ना होता है। आर ने जाके जुड़ जाना है कार्बन के साथ, मैग्नीशियम एम जी एक्स ने जाके जुड़ जाना है नाइट्रोजन के साथ, और हमारे पास कुछ कंपाउंड ये वाला बन जाना है आर सी, सी के साथ एक और आर लग जाएगा। या बॉन्ड क्या होगा जी, एक बॉन्ड यहाँ पे शिफ्ट हो जाएगा, यहाँ पे दरमियान में double bond N single bond M G X, ये वाली चीज़ हमारे पास बन जाती है। अब बाद में हम क्या करवाते हैं जी, इस कंपाउंड की हाइड्रोलिसिस करवाते हैं। इसी चीज़ की हाइड्रोलिसिस करवा दो, एच टू ओ ऐड कर दो इसके अंदर एसिड की मौजूदगी में। अब याद रखिए कि एच टू के अंदर ओ एच होता है और एक एच होता है। ओ एच ने जुड़ना है जी एम जी एक्स के साथ, वो बना देना एम जी एक्स के साथ ओ एच जुड़ गया, सही। इसके बाद बाकी चीज़ें चेक कीजिएगा। एच देखें, ओ एच तो जुड़ गया वाटर का एम जी एक्स के साथ, और बाकी एच जुड़ जाना इसके साथ, और ये बन जाएगा हमारे पास R C double bond N, और यहाँ पे एच लग जाएगा और ये एक आर ये आ गया। नेक्स्ट फिर आप अगर इसकी हाइड्रोलिसिस करवाते हो ना, वाटर ऐड करते हो इसमें मज़ीद हाइड्रोलिसिस, तो हमारे पास ये जो बॉन्ड होता है एन एच बॉन्ड, ये चेंज हो जाता है किस में, कार्बोनाइल कंपाउंड में। क्या होता है जी, ये किसमें चेंज हो जाएगा, कार्बोनाइल कंपाउंड के अंदर चेंज हो जाएगा। गौर कीजिए ज़रा किस तरह, R C R double bond O और साथ में एन एच थ्री बन जाता है, एन एच थ्री। ये वाली चीज़ काम हो रहा होता है। यानी कि अगर Organomagnesium compound नाइट्राइल के साथ रिएक्शन करता है तो वो कौन से क्या चीज़ बना रहा होता है, कीटोन्स। तो ये बात मैं यहाँ पे लिखूंगा, when Grignard reagent, Grignard's reagent react with, react with किसके साथ रिएक्ट करते हैं, react with alkyl nitrile, alkyl nitrile. जब अल्काइल नाइट्राइल के साथ रिएक्ट कर रहे होते हैं इट फॉर्म, ये बना देते हैं, इट फॉर्म कीटोन्स, ये कीटोन्स बना देते हैं। भाई ये बात आपने याद रखनी है। अगर इसका मैं जनरल एक रिएक्शन देख लेते हैं, जनरल रिएक्शन में आपने क्या करना है, आर की जगह पे कोई भी इथाइल ग्रुप या मिथाइल ग्रुप लगाएं, एक्स की जगह पे हम अमूमन, अमूमन क्या करते हैं जी, ब्रोमीन लगा देते हैं। ज़रा गौर कीजिएगा, हमारे पास यहाँ पे मैंने क्या किया जी, C H three C H two M G साथ में बी आर लगा दिया, इसका रिएक्शन करवा दिया C H three C triple bond N से। अब यहाँ पर गौर कीजिएगा, यहाँ पर होता है जी पार्शियल नेगेटिव चार्ज, यहाँ पर होता है जी पार्शियल पॉजिटिव चार्ज, कार्बन के ऊपर पार्शियल पॉजिटिव चार्ज, और यहाँ पे सॉरी इस कार्बन एटम के ऊपर हमारे पास होता है सी एन बॉन्ड पे देखना है हमने, partial positive charge partial negative charge. अब होता यह है कि ये वाला कार्बन एटम जाकर अटैक करता है यहाँ पे और हमारे पास एक इंटरमीडिएट बन जाता है। कौन सी चीज़ बनेगी, ये वाली चीज़ इतनी जाके इसके साथ, इस कार्बन एटम के साथ जुड़नी है। ये चीज़ पहले तो सी डबल बॉन्ड और ये वाला बॉन्ड आपका एक शिफ्ट हो जाता है यहाँ पे इस नाइट्रोजन एटम के ऊपर, और ये बन जाएगा एन के साथ एम जी एक्स या एम जी बी आर लग जाएगा। और यहाँ पे गौर करो आप, हुआ क्या है कि ये वाला ग्रुप पूरा का पूरा जाके इस कार्बन एटम के साथ लग गया है। एक तो इसके साथ साथ सी एच थ्री पहले का मौजूद है, ये वाला सी एच थ्री, और बाकी ये वाली चीज़ जाके लगी C H two C H three. अब आपने क्या करवाना जी, इसकी हाइड्रोलिसिस करवा दो, इसकी हाइड्रोलाइसिस करवा दो एसिड की मौजूदगी में। ये वाली चीज़ उतर जाएगी, इसके साथ वाटर का ओ एच लगेगा, इसके साथ एच लग जाएगा।
ये हमारे पास कुछ ये बन जाएगा, एन के साथ एच लग जाएगा वाटर का, और बाकी वही चीज़ें सी एच टू। और इस चीज़ के साथ हमारे पास एम जी बी आर के साथ क्या लगेगा जी, ओ एच वाटर का, वाटर का ओ एच इसके साथ लग गया, वाटर का जो एच होता है ये इस नाइट्रोजन के साथ, यहाँ से ये वाली चीज़ ज़्यादा हो गई है। अगर हम इसकी मज़ीद हाइड्रोलिसिस करवाते हैं, इसकी मज़ीद करवाओ हाइड्रोलिसिस, वाटर ऐड कर दो, हाइड्रोलाइसिस करवा दो। अब जब मज़ीद हाइड्रोलाइसिस करवाते हैं ना तो फिर गौर कीजिएगा क्या काम होता है कि ये वाला एन एच बॉन्ड, ये जो एन एच बॉन्ड होता है ये चेंज हो जाना है डबल बॉन्ड ओ में। बस यहाँ पे क्या होगा जी, एन एच बॉन्ड ये हमारे पास ये वाली चीज़ बन जाएगी सी एच थ्री, यहाँ पे C H two C H three double bond O और साथ में एन एच थ्री मोलिक्यूल बन जाएगा। और याद रखिए ये वाली चीज़ हमारे पास कीटोन है। अगर मैं इसका I U P S C name लिखूँ तो इसका I U P S C name बनेगा वन टू टू, चार कार्बन एटम है, one two three four two butanone, इसका I U P S C name है, इसका I U P S C name है। बस ये वाली चीज़ याद रखिएगा कि जब नाइट्राइल के साथ रिएक्शन होता है तो कार्बोनाइल कंपाउंड बन रहे होते हैं। कौन सी चीज़ बनती है? कार्बोनाइल कंपाउंड, यानी कि कीटोन्स बन रही होती हैं। ये बात सबसे इंपॉर्टेंट है, यही चीज़ आपने ज़हन में रखनी है। यह था जी हमारे पास रिएक्शन विद नाइट्राइल्स।